नगर पंचायत ब्रजमन गंची सित रेलवे स्टेशन पर आज रविवार को थाना अध्यक्ष ने पुलिस और जनता समवाद कर एक अनोखी पहल प्रारंब किया जिसमें आमचंता से लेकर जनप्रतिनिधी महिलाएं बच्चों समयत समाज का हर वर्ग समलित होकर अपनी सहबा गिता दिया इस अवसर पर जनप्रती निधियों समय सामाजी कारिकरताओं नौजवान महिलाओं ने समाज में व्याप्त बुरायों पर प्रकाश डालते हुए सभी से अपील किया हर एक नागरिक का करतव्य होना चाहिए कि सभी लोग पुलिस के साथ सहयोग कर एक स्वक्ष बातावरण क शिल्प कर बने पहल कारिकरम को संबोदित करते हुए यशो ब्रजमन गंच सुनिल कुमार सिंग ने कहा कि इस समबाद का मकसद है कि जनता से सीधे बात की जाए उन्होंने कहा कि समाज में किसी भी प्रकार की भ्रांतियां ना फैलाएं किसी भी तरहा का जो समाज को बुरा बातावरत त्यार कर रहे हैं उनके बारे में पुलिस को सूचना दे उनकी पूरी बातें गोपनी रखी जाएंगी उन्होंने नशाखोरी को बड़ावाद देने वाले लोगों को चिन्हित कर उनके डाटा पुलिस को देने की अपील किया उन्होंने जनप्रतिनी दियों से अपील किया कि अनावश्यक रूप से पुलिस पर दवाब ना बनाए जिससे शांती व्यवस्था बनाए रखने में पुलिस असहज ना हो, समाज के सभी अच्छे लोग जागरुक रहे और बुरे के खिलाफ खड़े हो, सभी लोग मर्यादा का पालन करें तो अपने आप बाता वरल शुद्ध और स्वक्ष हो जाएगा जानी पाल हमारे इस ब्रिवंदे नगर के थानदेश महोदे के अगवाई में हो रहा है, इसके लिए मैं अपने फिर्दय के गयरायों से इनको धन्दबाद देना चाहता हूँ सर प्रता पुलिस के इस पाल का पुषागत है, उरहोंने जनता के बीच में एक संदेश देने का काम किया, पबलिक और पुलिस के दोनों के बीच में एक सामजस्य होना चाहिए, इस संदेश के लिए और हम लोग इकठाओ करके एस प्रियास का समर्दन किया है, साथ ही एस्सो साव आज जिस दुरह से अध्यात्मिक तरीके से जनता के बीच में अपनी बातों को रखा है और एक सिख्षक की भूंका में लोगों को संदेश दिया है कि परिवार की इज़त करिए समाज में जो है कहीं गंदगी फैल लई है तो उसके खिलाफ आप खड़े ह होई है इन सब चीजों को लिए करके बहुत ही अच्छा लगा कि एक प्रसासन भी जो है एक इंसानियत है उसके अंदर इंसानियत वर्दी पहल लिया तो इसका मतलब यह नहीं है कि वह इंसान नहीं रहा है आज धानमानी धाना देख्ष एक इंसान की भूंका में नजार आ देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर